इन दिनों पूरा उत्तर भारत कड़ाके की ठंड से ठिठुर रहा है। यूपी में ठंड का सितम ऐसा है कि पारा हर दिन गिरता जा रहा है। लोग कड़कड़ाती ठंड और सर्द हवाओं से बचने के लिए घरों में कैद होने को मजबूर हैं। इसी बीच मौसम विभाग ने जो चेतावनी जारी की है वो यूपी वालों की मुश्किलों को और बढ़ा देगी। मौसम विभाग ने प्रदेश में कोहरा, शीतलहर के साथ कोल्ड डे का अलर्ट जारी किया है। यानी कि ठंड का ट्रिपल अटैक पूर्वी और पश्चिमी यूपी के कई इलाकों में अत्यधिक ठंड रहने की संभावना जताई गई है। मौसम विभाग का कहना है कि अगले 2 दिन ठंड से राहत मिलने के आसार नहीं है।
ठंड बहुत ज़्यादा है, घना कोहरा भी है, गलन बिल्कुल है, हाथ पाँव बिल्कुल काम नहीं कर रहे हैं इस समय। बहुत ज़्यादा ठंड पड़ रही है, बहुत दिक्कत हो रही है, आने जाने में दिक्कत हो रही है, बहुत दिक्कत हो रही है, बहुत कोहरा पड़ा हुआ है।
टेम्पो चलाते हैं सर।
कितना कोहरा हो रहा है, कितनी ठंड हो रही है?
ठंड तो बहुत हो रही है साहब, और कोहरे में गाड़ी भी नहीं चल रही। देखो 7 बजने को है और अभी भी अंधेरा है। बड़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है।
अच्छा, परेशानी हो रही है बहुत ज़्यादा।
हाँ जी, परेशानी बहुत ज़्यादा है।
तो और सवारियाँ भी नहीं मिल पा रही होंगी,
सवारी तो बहुत कम निकल रही है, ना के बराबर ही। जिसे ज़रूरी काम है बस वही निकल रहा है इस टाइम पे, और कोई दिक्कत नहीं है। वैसे तो आग वाग जल रही है।
ठंड ज़्यादा हो रही है।
हाँ, ठंड बहुत है।
तो फिर सवारी नहीं मिलती तो क्या करते हैं, आग वाग?
आग जहाँ देखते हैं वहाँ खड़े हो जाते हैं, जैसे अभी खड़े हो गए, बस थोड़े बहुत हाथ सेके फिर चल दिए आगे को।
मौसम विभाग ने 14 और 15 जनवरी को भी मौसम शुष्क रहने का अनुमान जताया है। हालांकि इसके बाद धीरे धीरे तापमान में 2 से 3 डिग्री सेल्सियस की बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है, जबकि न्यूनतम तापमान में कोई बड़े बदलाव की संभावना नहीं है। शुक्रवार को यूपी में सबसे ठंड दिन रहा। कानपुर में शुक्रवार को न्यूनतम तापमान 3 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया। लखनऊ के तापमान में भी अच्छी खासी गिरावट देखी गई। यहाँ न्यूनतम तापमान 6.0 जबकि आगरा में 3.9, अलीगढ़ और मेरठ में 4.8, मुजफ्फरनगर, शाहजहांपुर, बरेली और बाराबंकी में 5.0 डिग्री के आसपास रहा और नजीबाबाद, लखीमपुर खीरी, हरदोई, अयोध्या और बलिया में 7.0 तापमान दर्ज किया गया। चलिए आपको बताते हैं कि मौसम विभाग ने किन जिलों में कोल्ड डे और शीतलहर का अलर्ट जारी किया है। आगरा, अलीगढ़, मथुरा, हाथरस, फिरोजाबाद, इटावा, औरैया, कानपुर, लखीमपुर खीरी, सीतापुर, बहराइच, बाराबंकी में घने कोहरे के साथ कोल्ड डे और शीतलहर का अलर्ट है। इसके अलावा लखनऊ, रायबरेली, उन्नाव, हमीरपुर, फतेहपुर, महोबा, बांदा, चित्रकूट, अमेठी, कौशाम्बी, प्रतापगढ़, वाराणसी, जौनपुर, सुल्तानपुर में कोहरे का अलर्ट जारी है। मौसम विभाग ने जो संभावना जताई है उससे साफ है कि अभी फिलहाल तो ठंड से राहत नहीं मिलने वाली, इसलिए गर्म कपड़े पहने, अंगीठी जलाएं, सर्द हवाओं से बचें और जितना हो सके सुबह और रात के वक्त घरों से कम निकलें।